Hello everyone, welcome to my YouTube channel SHUBH SHUBH BOLO। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। Thank you so much ढेर सारा प्यार देने के लिए। और मुझे बहुत अच्छा लगता है जब आप लोग कमेंट्स में मुझे बोलते हैं कि मेरा रीडिंग जो है वो मैक्सिमम नंबर ऑफ पीपल सभी के साथ रेजोनेट कर रहा है। मुझे और भी अच्छा लगेगा अगर इसी तरह से आप सब हमेशा मेरे साथ बने रहें, मुझे इतना ही प्यार दे और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे और आगे लेके जाए। सो, आज का टॉपिक आप सभी का फेवरेट टॉपिक है, NO CONTACT सिचुएशन पे हम रीडिंग करने वाले हैं। बट उस टॉपिक पे जाने से पहले हमेशा की तरह कोई ना कोई सवाल मैं आप लोगों से पूछता रहता हूं। तो आज का जो सवाल है आप लोगों के लिए वो ये है कि आपके जिंद-, जिंदगी का सबसे बड़ा डर कौन सा है? आपके लाइफ का सबसे बड़ा डर आपको क्या लगता है कौन सा है? वो आज आप कमेंट्स में मुझे जरूर, अ, मेरे से शेयर कीजिए। मैं कोशिश करता हूं हर कमेंट्स, अ, पढ़ने का। कभी-कभी अगर मैं ट्रैवल करता हूं या काम में बिजी रहता हूं तो मैं शायद पढ़ नहीं पाता, बट मैं ट्राई ज़रूर करता हूं कि मैं हर कमेंट्स पढ़ूं। तो डेफिनेटली आप मु-, मेरे से शेयर कीजिए कि आप किस बात से सबसे ज़्यादा डरते हैं अपने ज़िंदगी से, अ, ज़िंदगी के कौन से चीज़ पे। तो ये है आज का क्वेश्चन। ओके, सो हम अब डायरेक्टली रीडिंग पे चले जाते हैं। आज हम NO CONTACT सिचुएशन रीडिंग करेंगे। NO CONTACT सिचुएशन एक बहुत बहुत ज़्यादा पेनफुल सिचुएशन होता है जहां पे आपका और आपके पार्टनर के बीच में किसी भी तरह का कोई भी तरह का कम्युनिकेशन नहीं रहता। ये उन्हीं लोगों के लिए एप्लीकेबल है जिनके रिलेशनशिप में बिल्कुल भी कम्युनिकेशन नहीं है। ओके, अपने पार्टनर के साथ उनका किसी भी तरह का कोई कम्युनिकेशन नहीं है, ये उन्हीं लोगों के लिए रीडिंग है। Okay, it will be a general reading. हो सकता है आप सभी के साथ ये रीडिंग रेजोनेट करे, हो सकता है कुछ प्रतिशत या कुछ पोर्शन ऑफ द रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करे, 50%, 60%, 70%, 80%, 100%, उससे ज्यादा भी। तो take it how it resonates. बहुत सारे लोग मेरे से बोलते हैं कि सर पूरा का पूरा रेजोनेट किया है और, uh, you know 1000% भी लोग, लोग बोलते हैं कि इतना इतना रेजोनेट किया है। थैंक यू सो मच कि आप लोगों को, अ, रीडिंग इतना पसंद आता है और रीडिंग भी रेजोनेट करता है, ओनली because आप प्रॉपर तरीके से जब, अ, शफलिंग मैं करता हूँ शायद आप कनेक्ट करते हो, इसीलिए उतना ज़्यादा रेजोनेट करता है या आपका एनर्जी, अ, कार्ड्स पकड़ लेता है। ओके, because ये कलेक्टिव रीडिंग होता है, सभी के लिए रीडिंग होता है और बहुत लोग देखते हैं, तो हर लो-, हर किसी का जो एनर्जी है वो थोड़ा बहुत कार्ड में आ जाता है ऑटोमेटिकली। तो जब हम लोग, अ, रीडिंग डिलीवर करते हैं तो हो सकता है बहुत लोगों के साथ वो रेजोनेट कर जाए, सभी के साथ वो रेजोनेट कर जाए, या हो सकता है कुछ प्रतिशत आपके साथ रेजोनेट करे, या हो सकता है उतना ना करे। तो take it how it resonates and leave the rest behind. Okay, in some situations roles reverse हो सकता है, आप मेल फीमेल कुछ भी हो सकते हैं, आपके पार्टनर मेल फीमेल कुछ भी हो सकते हैं। ओके, सो हम अब स्ट्रेट अवे रीडिंग शुरू करते हैं। तो आप सभी को पता है जब मैं कार्ड शफल करूंगा तो शफलिंग के साथ खुद को कनेक्ट कीजिएगा एंड अपने पार्टनर को इमेजिन कीजिएगा, क्योंकि हम उनका एनर्जी चेक करने वाले हैं इस NO CONTACT situation में। Let's see in this NO CONTACT situation what is the current general energy of your partner. I think we are connected. Okay, we got the card. Oh, we got two cards. Oh, okay, interesting. I need a bottom of the deck. Okay, so basically मेरे को एक ही कार्ड लेना था, बट यहाँ पे दो कार्ड्स जंप करके आया है तो मैंने दोनों को ही लिया। और जो दो कार्ड जंप करके आया है जो कि उनका करंट जनरल एनर्जी है in this NO CONTACT situation, that is five of wands and three of pentacles. There is a chance कि ये जो इंसान है पर्टिकुलरली ये किसी थर्ड पार्टी के साथ या तो जुड़े हुए हैं या तो हो सकता है this person is a married person. Okay, और उनका जो थर्ड पार्टी के साथ जो इक्वेशन है या उनका जो लिंक है, या फिर अगर वो मैरिड है तो उनके स्पाउस के साथ उनका जो रिलेशनशिप है, उस रिलेशनशिप में मैं यहाँ पे देख रहा हूँ बहुत ही बड़ा एक कुछ कलेश चल रहा है, या कुछ झमेला हुआ है, या कुछ कंफ्लिक्ट, कुछ ड्रामा, कुछ, अ, टेंशन, बहुत ही एक, अ, झगड़ा वाला माहौल है उधर। ओके, जो कि मैं यहां पे देख पा रहा हूं। ये सिर्फ और सिर्फ अगर आपके पार्टनर किसी थर्ड पार्टी के साथ जुड़े हुए हैं या फिर अगर वो मैरिड है तो ये जितना मेरे को एनर्जी दिख रहा है। अ, यहाँ पे बहुत सारे लोगों का भी इन्वॉल्वमेंट हो रहा है, तो एक तरह से मैं ये भी, अ, कुछ कुछ लोगों के लिए ऐसा भी रेजोनेट कर सकता है कि उनकी फैमिली, फैमिली में जो फैमिली मेंबर्स हैं उनके साथ बहुत ज़्यादा झमेला हो रहा है। If they are not married, if they are not connected with any romantic third party, then उनके फैमिली में बहुत ज़्यादा झमेला चल रहा है। अगर वो कनेक्टेड है, अ, किसी थर्ड पार्टी के साथ या किसी, अ, अगर वो मैरिड है तो उनके स्पाउस के साथ या उनके उसी थर्ड पार्टी पार्टनर के साथ बहुत ज़्यादा झमेला चल रहा है। Okay, take it how it resonates and this is the situation. Okay, let me clarify, uh, both of these cards, Five of Wands and Three of Pentacles. Let's clarify why this kind of situation came. क्यों ऐसा सिचुएशन आया है, क्यों इतना झगड़ा चल रहा है भाई, दिखाओ हमें। घर वालों के साथ भी हो सकता है, किसी थर्ड, अ, पार्टी जो रोमांटिक थर्ड पार्टी है उनके साथ भी हो सकता है, अगर वो लोग मैरिड है उनके साथ भी हो सकता है, बट कहीं ना कहीं बहुत बड़ा बवाल कुछ चल रहा है अभी, that's for sure.
Okay, let's see. Okay, it's been clarified by the Hermit card, the Queen of Pentacles and Ten of Wands. Okay, पैसे को लेके झमेला है, पैसे को लेके इशू है। ओके, दिस पर्सन, ये जो इंसान है ये चाहते हैं, ये बहुत ही बहुत ही ज्यादा अभी बर्डनसम सिचुएशन, मैंने ऑलरेडी बोला कि बहुत सारे लोग इन्वॉल्व हैं, बहुत ही बड़ा कलेश, बहुत ही बड़ा बवाल कुछ चल रहा है इस इंसान की जिंदगी में। And this person is feeling like, मतलब बहुत, आ, क्या बोलूं मैं, एक तरह से हैवी है, बहुत हैवी है सिचुएशन उनके लिए। ये झेल पाना, ये ले पाना बहुत मुश्किल है, क्योंकि कंटिन्यूस पर्सन इज लाइक के मेरे को अकेला छोड़ दो, मेरे को अपने हाल में छोड़ दो, मेरे को डिस्टर्ब मत करो, मुझे अब ये, ये सब सिचुएशन लेना ही नहीं है, मुझे अकेला रहना है, I want to stay alone. Okay, कल भी जो हमने रीडिंग किया था वो सेम एनर्जी कल के रीडिंग में आया था। जिन जिन लोगों ने लव रीडिंग कल का नहीं देखा है प्लीज जाके देखिए, क्योंकि एनर्जी सिमिलर है। यहाँ पे NO CONTACT सिचुएशन में भी सेम एनर्जी मुझे दिख रहा है। हो सकता है कि, अ, एक कनेक्शन हो दो रीडिंग के बीच में, तो प्लीज कल का रीडिंग भी आज आप लोग देखिएगा, और कल के रीडिंग जिन जिन लोगों ने देखा है वो आज का रीडिंग भी देख सकते हैं, क्योंकि हो सकता है कोई कनेक्शन बने दो रीडिंग के बीच में। But this person is absolutely feeling कि इस दुनिया में इस इंसान को कोई प्यार नहीं करता, उनको नर्चरिंग केयरिंग वाला वाइब किसी से नहीं मिलता है, एंड सिर्फ और सिर्फ कलेश, सिर्फ और सिर्फ झमेला। सो दिस पर्सन वांट्स कि मुझे, मुझे अकेला छोड़ दो, मुझे अकेला रहना है। ओके, एंड कुछ, कुछ प्रतिशत प्रॉब्लम, मुझे पता नहीं एग्जैक्ट प्रॉब्लम क्या है, बट उस प्रॉब्लम का हो सकता है 40% 50% रीजन, uh, फाइनेंशियल कोई रीजन है। ओके, बाकी भी बहुत सारा रीजन हो सकता है, जो कि एक और रीजन मैंने बोला कि उनको शायद, अ, कहीं से कुछ प्यार नहीं मिल रहा है, प्यार एज इन कोई उनकी बात समझ नहीं पा रहे हैं, या फिर हो सकता है उनको ऐसा लग रहा है कि हर कोई उनके साथ गलत बर्ताव कर रहा है, हर, हर कोई उनको नेग्लेक्ट कर रहा है या ऐसा कुछ, अ, और कोई उनका केयर नहीं करता, ऐसा भी एक पॉइंट हो सकता है। बट ज़्यादातर मैं जो देख रहा हूँ कि, अ, फाइनेंस, फाइनेंस रिगार्डिंग कोई इशू है। Okay, What is the bottom of the deck? Oh, bottom of the deck is Two of Swords. Absolutely, heart chakra is blocked. Same, same energy कल भी आया था। आप लोग प्लीज कल का रीडिंग जरूर देखिएगा। uh, इस इंसान का हार्ट चक्रा ब्लॉक्ड है एब्सोल्युटली। अभी वो सोचने समझने वाले पोजीशन में बिल्कुल भी नहीं है। ओके, आपको तो ब्लॉक करके ही शायद रखे हैं यहाँ पे, जितना मेरे को दिख रहा है ऐसा। बट नॉर्मल लाइफ में भी ये इंसान अभी बहुत ही ज़्यादा ब्लॉक्ड है, इनका एनर्जी ब्लॉक्ड है एंड, uh, they are like कि मैं क्या करूं। They are also a bit defensive. Okay, कोई भी उनके सामने अगर आता है तो अभी बहुत ही गलत तरीके से और बहुत ही रूडली शायद ये बिहेव करेंगे, और ज़्यादा कोई कुछ बोलेगा तो उसको, uh, एक तरह से, uh, अपने, अपने, अपने पास से शायद उसको दूर कर दे, ऐसा, ऐसा इस तरह का एक टेंडेंसी हो सकता है। Okay, let's see what is their currentfeelings in this no contact situation. What is their currentfeelings in this no contact situation? Let's see. Okay, the Magician. Okay, and bottom of the deck is the Sun card. Okay, this person is manifesting happiness. This person is manifesting joyous life. This person is manifesting कि कोई उनको as a kid, as a बच्चे को जिस तरह से पैम्पर किया जाता है, बच्चे को जिस तरह से केयर किया जाता है, उस तरह का nurturing and caring, uh, energy this person is manifesting. शायद उनको अभी फैमिली से नहीं मिल रहा है। जब आप देते थे तब आपका इस फीलिंग का कोई कदर किया नहीं इस इंसान ने। This person is a trickster kind of player किस्म के इंसान है जो कि मुझे दिख रहा है। But right now this person is manifesting, क्योंकि जब इंसान को, uh, अ, असली, असली प्यार का वैल्यू नहीं होता और जब वो गवा देता है उसके बाद उस इंसान को रियलाइजेशन होता है। अब इस इंसान को रियलाइजेशन हुआ है कि हाँ, मेरे ज़िंदगी में कुछ नहीं है, ना खुशी है, ना मुझसे प्यार करने वाला कोई है, ना, अ, मैं किसी के सामने दिल खोल के बात कर सकता हूँ, मैं ना मैं खुश हो पा रहा हूँ, ना कोई जॉयस मोमेंट है मेरी ज़िंदगी में। तो I, I just want to manifest, मुझे वो चाहिए, बट वो नहीं है। Okay, let me clarify this magician. Why this magician is here? Let's see. Okay, magician been clarified by Eight of Cups and King of Cups. Bottom of the deck is the World card. Okay, they just want to walk away from this situation. अल-, आपका, आपके तरफ जो प्यार है इस इंसान का, उस प्यार को अपने दिल में लेके this person wants to walk away from this chaos kind of thing. इतना झमेला, इतना झगड़ा, इतना मारपीट, ये सारे जो इमोशंस है, सारे जो लोग हैं, इन सब लोगों से ये दूर जाना चाहता है। कल का रीडिंग प्लीज जरूर देखिएगा, बहुत सिमिलैरिटीज है कल के रीडिंग के साथ। आज के रीडिंग के बाद प्लीज कल का रीडिंग आप लोग जरूर, lovereading जरूर देखिएगा। Okay, this person wants to walk away, वो दूर जाना चाहते हैं, अकेला रहना चाहते हैं। They are manifesting Shanti, they are manifesting peace, they are manifesting happiness, they want to remain silent.
Okay, सिर्फ और सिर्फ साइलेंट। इन सम सिचुएशंस वो आपको सॉरी भी बोलना चाहते हैं, यहाँ पे वो एनर्जी भी है। They want to say sorry because जो रिश्ता उन्होंने ख़त्म किया था, उन्होंने गलती की, उस गलती का एक तरह से they want कि आप उनको माफ़ करें या वो माफ़ी मांगे एटलीस्ट आपसे। Okay, let's see in this no contact situation आप लोग कैसे हैं, आपका एनर्जी कैसा है। Let's see in this no contact situation what is your energy. Okay, as expected. You are absolutely heartbroken. Three of Swords and bottom of the deck is the Wheel of Fortune. You are waiting for the right time. You are waiting for the karma. You are waiting for the karma. You are waiting for the divine time. You are absolutely surrendering to the universe कि जो दर्द मुझे मिला है अब मैं आप, मैं आप, आप पे पूरा सरेंडर कर रहा हूं या कर रही हूं, आप पूरा समझ लो। आप भगवान को इस तरह का आपका एक फीलिंग है क्योंकि आपके दिल में बहुत बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा पेन है। I can not even express कि कितना पेन है, कितना दर्द है, और इतना ज़्यादा दर्द है कि आपके दिल के अंदर ये चल रहा है कि प्लीज़, अ, ईश्वर, अ, इस, इस सिचुएशन से मुझे बाहर निकालिए, ये जो साइकिल है इस चीज़ को चेंज कीजिए और, अ, एक तरह से गुड टाइम्स लेके आइए। एंड उस इंस-, किसी भी एक चीज़ में कर्मा मिलना चाहिए किसी को। You are waiting for the good karma and जिसने आपके साथ गलत किया है उसको गलत बैड कर्मा भी मिले, ये भी आप चाहते हैं। ओके, न्याय हो, न्याय हो चीज़ों में, ऑनेस्टी, ट्रूथ, ये सब आपकी ज़िंदगी में आए, सही वक्त आए, सही मोमेंट आए, गुड टाइम्स आए, प्रॉस्पेरिटी आए, आप ये सब कुछ चाहते हैं। ये जो दर्द आपको मिला है इस दर्द को आप चाहते हैं कि वक्त के साथ साथ ये दर्द रिकवर हो, रिकवरी हो इस दर्द का। बट अभी, अभी तक आपका बहुत दिल टूटा हुआ है, बहुत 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 ज़्यादा पेनफुल है। मैं बोल रहा हूँ बट I can imagine कि आप लोग, अ, कितना दर्द से गुजर रहे हैं NO CONTACT सिचुएशन में। इस इंसान का वर्ड, एक्शन और इंटेंशन, या उन्होंने ऐसा कुछ बिहेवियर शायद आपके साथ किया है जिस बिहेवियर ने आपको तोड़ के रख दिया, एक तरह से आपके दिल को तोड़ के रख दिया। एंड you want के एक तरह से उस इंसान को कर्मा मिले या फिर भगवान आपके साथ न्याय करे, जस्टिस हो। ओके, और सही वक्त आए, डिवाइन टाइम आए। Absolutely you are surrendering, basically you are surrendering कि जो होगा भगवान आप कीजिए। ओके, नाउ लेट्स सी कि, uh, what is the current intention of this person in this no contact situation. इस इंसान का इंटेंशन क्या है, let's see no contact situation में।
What is their current intention? Queen of Pentacles and Knight of, bottom of the deck is the Knight of Cups and Queen of Pentacles. Both are major arcana. This person wants कि कोई इन, इस इंसान से प्यार करे, प्यार की कमी है इनके लाइफ में। Their intention is to, uh, एक तरह से आपको प्रपोज करे, their intention is to आपको एक तरह से सॉरी बोले, आपकी तरफ आए, ताकि फिर से वही नर्चरिंग एंड केयरिंग जो आप करते थे इस इंसान को, वो उस इंसान को मिल पाए। बट <laughs> ये इंसान बहुत ज़्यादा डर रहे हैं अभी आपके तरफ आने से। आपको कैसे आपके सामने आएंगे, आपको कैसे अपना चेहरा दिखाएंगे, किस मुंह से आएंगे, ये इस इंसान को समझ नहीं आ रहा है। But their intention is to get that love, जो प्यार उनको नहीं मिल रहा था वही प्यार, वही नर्चरिंग काइंड ऑफ एनर्जी उनको फिर से मिले। ओके, लव एंड केयर, सिर्फ लव एंड केयर, प्यार, प्यार एंड पैम्पर, और उसके लिए वो सॉरी बोलने के लिए भी तैयार है। Let me clarify this Queen of Pentacles. Let's clarify this Queen of Pentacles. Okay, we got one card. Yeah. मेरा रीडिंग कभी गलत नहीं होता, कभी नहीं होता। See, see, Four of Wands and Queen of, uh, bottom of the deck is Four of Wands. Queen of Pentacles been clarified by Two of Cups and Ace of Wands. This person wants the soulmate kind of energy जो आपके साथ हुआ करता था, वही सोलमेट, वही प्यार उस इस इंसान की ज़िंदगी में वापस आए। भले ही आप उनके दोस्त बन के रहें, भले ही प्यार, आ, मतलब भले ही शादी हो या ना हो, that is a different chapter, but at least आप उस इंसान की ज़िंदगी में एज अ फ्रेंड रहे, ताकि कुछ भी प्रॉब्लम हो वो आपको अप्रोच कर सके। ओके, अभी आपको वो एक तरह से यूज़ करना चाहते हैं, आपका फ़ायदा उठाना चाहते हैं, बट जब आप ये चीज़ करते थे नेचुरली प्यार में, तब आपका कोई वैल्यू किया नहीं गया था। Now this person wants to marry you. Reconciliation, इसके नीचे the Temperance card, they want to have a reconciliation with you, brand new chapter beginning from a friendship level. Friendship level as in obviously आपके सामने अब किस मुंह से आएंगे वो, तो थोड़ा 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 करके, अ, चीज़ों का शुरुआत हो, एटलीस्ट आप मान जाएं, या अगर वो मैरिड हैं तो एटलीस्ट आप उनके फ्रेंड बन के ही रहो, बट उनके ज़िंदगी में रहो क्योंकि, अ, उनको आपकी ज़रूरत है। Okay, okay, let's see what is your intention in this, uh, situation. आपका इंटेंशन क्या है?
What is your intention in this no contact situation? Let's see. Yeah. Uh, Six of Pentacles. You want the balance. You want equal give and take. आपको प्रायोरिटाइज करे। You want this person, ये इंसान आपको प्रायोरिटी दे जो कि आपको पहले नहीं दिया गया था। पहले आपको एक तरह से भिखारी की तरह ट्रीट किया गया था, आपको ऐसे, अ, क्या बोलूँ मैं, ब्रेड क्रम्स दिया जाता था एक तरह से। ओके, you want कि ये इंसान आपको प्रायोरिटी दे, you want कि आप दोनों की ज़िंदगी के अंदर बैलेंस हो, भले ही थर्ड पार्टी सिचुएशन रहे, अ, इक्वेशन में, बट स्टिल आप उस इंसान की ज़िंदगी के एक पार्ट है, वो इंसान आपसे प्यार करते हैं, इस चीज़ का वैलिडेशन आप चाहते हो। This is what you want, this is the intention that you have, कि ये इंसान एटलीस्ट आपको वैलिडेशन दे कि हाँ मैं आपसे प्यार करता हूँ, वो वैलिडेशन रहे। आप उनके ज़िंदगी का प्रायोरिटी बनना चाहते हैं basically. Okay, let's see now the climax. Let's see in this no contact situation ये इंसान क्या एक्शन लेने के बाद। Okay, we got the card. Wow. In this no contact situation ये इंसान क्या एक्शन लेने के बारे में सोच रहे हैं या क्या आउटकम हो सकता है in this no contact situation. Let's see. Already we got one card. I want two more cards to decide. Yeah, yeah, reconciliation. Okay, मैं बोल देता हूं, जो कार्ड पहले जंप करके आया था वो है two of swords, then ace of cups and the fool card. This person wants कि इस इंसान का हार्ट चक्रा जो है वो ओपन अप हो। There is a chance के अनब्लॉकिंग हो। Okay, no contact, no contact ना रहे, NO CONTACT अनब्लॉक हो, कॉन्टैक्ट होगा, ऐसा एक चांस मुझे यहां पे दिख रहा है। अनब्लॉकिंग का चांस दिख रहा है, हार्ट चक्रा ओपन अप होते हुए दिख रहा है आपके लिए, सिर्फ और सिर्फ आपके लिए। And this person will take the leap of faith of the universe कि हाँ मुझे आगे बढ़ना है आपकी तरफ, आपको चूज करना है, क्योंकि आपके तरफ सूरज है, आपके तरफ लाइट है, आपके तरफ खुशियां हैं, आपके तरफ प्यार है। और फ्रीली एक, एक, अ, पागल की तरह, एक नए इंसान की तरह, एक बच्चे की तरह ये आपकी तरफ आ सकते हैं, क्योंकि आप इस इंसान को एक तरह से एक बच्चे की तरह ही प्यार करते थे, ट्रीट करते थे। ये इस इंसान को बहुत अच्छी तरह से पता है। तो ऑब्वियसली आपके पास अगर आएंगे तो उनको वो सब चीज़ें, वो सब खुशियाँ ऑटोमेटिकली मिलेगा जो कि इस इंसान को नहीं मिल रहा है, जो कि उनको चाहिए। सो, यहाँ पे मुझे दिख रहा है कि उनका हार्ट चक्रा ओपन अप होते हुए, ओके, अ, कितना वक्त लगेगा वो मैं चेक करूंगा, बट यहाँ पे मुझे दिख रहा है उनका हार्ट चक्रा वो ओपन कर सकते हैं। हो सकता है आपके सामने रोए भी किसी चीज को लेके, रोना धोना हो, आप भी रो सकते हैं, ये भी रो सकता है, या फिर ऐसा हो सकता है बहुत सारी बातें आप लोग करो और पूरा इमोशनल एक एक्सप्रेस, अ, करे एक दूसरे के सामने। And, uh, I can see a reconciliation is happening, partnership, collaboration, फिर से joyous happy moment with you. But इस, इस जॉयस हैप्पी मोमेंट के अंदर भी वो थर्ड पार्टी सिचुएशन जो भी, अगर फैमिली है तो फैमिली, अगर वो मैरिड है तो मैरिड, अगर वो किसी थर्ड पार्टी के, रोमांटिक थर्ड पार्टी के साथ जुड़े हैं, what ever the situation is, वो थर्ड पार्टी इस इक्वेशन में रहेगा, ये मान के आप चलो, बट आपके साथ रिकॉन्सिलिएशन हो सकता है। ओके, मैं बहुत ही स्ट्रेट कट बात करता हूँ, अ, बिल्कुल भी मैं ये नहीं बोलूंगा कि उस इन-, वो सब चीज़ों को छोड़ के वो आपके पास आएंगे, नहीं, ऐसा नहीं होगा। उस, वो सब थर्ड पार्टी वाला सिचुएशन को इक्वेशन में रख के वो आपके पास आएंगे, क्योंकि वो नहीं छोड़ सकते। ऑब्वियसली अगर वो मैरिड है तो ऑब्वियसली अपने स्पाउस को नहीं छोड़ सकते आपके लिए, ये आपको समझना होगा, that is the reality. Okay, let's see, uh, के, uh, टाइम, टाइम ना, ओके या let's see क्या टाइम, कितने टाइम के अंदर ये NO CONTACT ब्रेक होने के चांसेस है। I will only take one card and I will, मैं बोलूंगा, okay okay, there is a chance कि ये NO CONTACT I think जनवरी, जनवरी तक ब्रेक हो जाएगा, एक महीने के अंदर ब्रेक हो सकता है। दिसंबर से जनवरी के बीच में ये NO CONTACT ब्रेक हो जाएगा। There is a chance reconciliation and healing. Okay, जितने लोगों के साथ ये रेजोनेट करेगा वो आप मेरे को फिर बाद में कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि मेरा रिकॉन्सिलिएशन हुआ है। डेफिनेटली ये होगा। अभी से लेके आज के रीडिंग से लेके आप जनवरी, अ, लास्ट तक पकड़ के चलो, इसके बीच में ये इंसान आपको अप्रोच करेंगे या हो सकता है अनब्लॉक कर दे। ओके, अगर ब्लॉक्ड है तो अनब्लॉक करेंगे, अगर बातचीत बंद है, NO CONTACT चल रहा है प्रॉपरली, ब्लॉक करके भी प्रॉपरली NO CONTACT ही चलता है, मतलब वैसा ही अगर ब्लॉक नहीं है बट NO CONTACT चल रहा है तो एब्सोल्युटली वो आपसे बात करने वाले हैं। ओके, let's see कि कौन से साइन के हो सकते हैं आप या ये इंसान। अगर अभी तक का रीडिंग आपके साथ रेजोनेट किया है तो ये आप ही का रीडिंग है, भले ही साइंस मैच ना करे। ओके, ये याद रखिएगा। Okay, let's see the signs, क्या साइंस के हो सकते हैं आप या आपके पार्टनर।
Okay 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 hmm hmm okay so earth signs Taurus Virgo Capricorn air signs Gemini Libra Aquarius Aquarius and Cancer Pisces Scorpio okay and also थोड़ा सा फायर साइंस भी है Aries Leo Sagittarius but fire signs बहुत कम है। ओके फायर साइंस कम है but water signs definitely water signs बहुत ज़्यादा होगा। हो सकता है आप वाटर साइन है या आपके पार्टनर वाटर साइन है। Definitely water signs and air signs and earth signs okay Gemini Libra Aquarius Taurus Virgo Capricorn Cancer Pisces Scorpio ज्यादातर Cancer Pisces Scorpio okay let's see universe की तरफ से इस सिचुएशन में आप लोगों के लिए क्या गाइडेंस या क्या स्पिरिचुअल मैसेज है इस NO CONTACT सिचुएशन में, क्योंकि आप लोग हार्ट ब्रोकन थे। सो let's see universe आपको क्या बोलना चाहते हैं। या take stand for yourself, be in your own power, the strength card, gather your strength. जो भी आपका पावर है, आपके अंदर बहुत शक्ति है। ओके, universe यही बोलना चाहते हैं कि आपके अंदर बहुत बहुत ज़्यादा पावर है, बहुत शक्ति है, आपके अंदर बहुत स्ट्रेंथ है, बट अभी हार्ट ब्रेक के चक्कर में शायद वो आपको समझ में नहीं आ रहा है या आप दुखी हैं। ओके, ऐसा हो सकता है, बट universe आपको यही बोल रहे हैं, bottom of the deck is the seven of wands. Universe आपको यही बोलना चाहते हैं, you have to take stand for yourself. Okay, you have to be strong. उठ के खड़ा होना पड़ेगा। हार्ट ब्रेक लेके जिंदगी आगे अगर आपको बढ़ाना है तो वो चलेगा नहीं। ओके, आपको उठ के खड़ा होना पड़ेगा, आपको मजबूत बनना पड़ेगा, आपको स्ट्रांग बनना पड़ेगा। एंड universe का साथ हमेशा आपके साथ है। ओके, universe हमेशा आपके साथ है। So please trust the divine process, please trust, भगवान पे भरोसा रखिए, ईश्वर, अल्लाह, गॉड, universe भरोसा रखिए। डेफिनेटली डेफिनेटली सब कुछ अच्छा होगा, बट आपको मजबूत होना पड़ेगा, आपको हाई वाइब्रेशंस में आना पड़ेगा। ओके, वो आपके बेहतर, आपके अ, अच्छे के लिए universe ये चीज़ बोल रहे हैं, सिर्फ लव सिचुएशन के लिए नहीं, जिंदगी के हर पार्ट के लिए। ओके, नया साल आने वाला है, सो बी स्ट्रांग, स्ट्रांग रहिए, मजबूत रहिए, ताकि कोई आपको हार्म ना कर पाए। ओके, सो ये था आज का guidance. Take stand for yourself and be strong, gather your strength. Okay, so thank you so much for watching this video. कैसा लगा आज का रीडिंग प्लीज कमेंट्स पे जरूर बताइएगा। एंड जो सवाल मैंने आपसे किया है कि आपकी जिंदगी का सबसे बड़ा डर कौन सा है, वो जरूर आज कमेंट्स में मुझे बताइएगा। और हम आगे भी इस तरह का रीडिंग्स लेके आएँगे। आई एम not sure कि ईयरली जो 2024 का एक रीडिंग uh, मैं मैंने सोचा था मैं लेके आऊँगा। I hope कि मैं वो लेके आऊँ सभी साइंस के लिए बहुत जल्द। लव रीडिंग कैसा जाएगा 2024 उसका हर सेक्टर का आ, कोशिश करूँगा वो प्रेडिक्शन वाला रीडिंग लेके आने का। थोड़ा सा वक्त का इशू है, आप सभी को पता है मैं ट्रैवल कर रहा हूँ, बाहर हूँ काम से, तो देखता हूँ, बट डेफिनेटली कोशिश करूँगा मैं लेके आने का। सो प्लीज़ मेरे साथ बने रहिएगा। और लव रीडिंग जैसे चल रहा है, NO CONTACT LOVEREADING जो भी हम लोग करते हैं वो तो होगा ही, क्योंकि आप लोगों को ज़रूरत है उस सब, इन सब रीडिंग्स का। So thank you so much for watching with this video. Will see you in the next video. तब तक के लिए please take care of yourself and be strong. हाँ।